इस वीडियो में हम देखेंगे बेस फाइव division मतलब बेस फाइव number system में आप division कैसे करोगे। तो बेस फाइव का क्या मतलब है? मतलब इसमें फाइव डिजिट यूज कर सकते हो किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए इस number system में। तो वो फाइव डिजिट हैं जीरो से लेकर फोर तक, मतलब zero one two three and four, आप ये डिजिट यूज कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम देखेंगे बेस फाइव में, बेस फाइव number system में आप division कैसे करोगे। तो एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे आपके पास कोई नंबर है, जैसे टू फोर है, ये बेस फाइव नंबर है, इसको आपको डिवाइड करना है दूसरे बेस फाइव नंबर से, वन थ्री हमने ले लिया ये, तो आप कैसे division करोगे? तो सिंपल पहले जैसे लिखते हैं division में, ऐसे लिख लो इसे। अब आपको क्या चाहिए, वन थ्री का टेबल चाहिए, तो इसके लिए आप इसके मल्टीपल्स लिख लो। तो पहले आप इसके मल्टीपल्स लिख लोगे, जैसे वन थ्री को आप मल्टीप्लाई करोगे वन से तो क्या आएगा, वन थ्री ही आएगा। अब division करने के लिए आपको पहले बेस फाइव में मल्टीप्लिकेशन और subtraction आना चाहिए, जो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो कैसे करना है। तो यहाँ पर हम पहले करेंगे इसको मल्टीप्लाई, जैसे वन थ्री को हमने मल्टीप्लाई करा वन से तो वन थ्री आया। अगेन अब यहाँ पर हमें वन थ्री को मल्टीप्लाई करना है टू से, तो करके देख लो कैसे करेंगे। अब ये हम कर रहे हैं बेस फाइव number system में। जब भी आप बेस फाइव number system में मल्टीप्लाई करोगे तो जो जैसे मान लिया यहाँ पर हम दो नंबर को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो अगर उनका मल्टीप्लीकेशन, मल्टीप्लिकेशन जो आता है वो फोर से बड़ा है तो हम क्या करेंगे, उस नंबर को पहले convert करेंगे बेस फाइव में, ठीक है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। जैसे टू थ्री या सिक्स, अब सिक्स आ गया तो ये बेस फाइव number system में नहीं आता, सिक्स हम डिजिट नहीं यूज कर सकते, तो पहले आप इसे convert करोगे बेस फाइव में। तो ये किस में है, decimal number system में। इसको आपको convert करना है पहले बेस फाइव number system में। तो सिक्स को कैसे convert करोगे, सिक्स को आप डिवाइड करते चलोगे फाइव से, ठीक है। क्वोशेंट यहाँ लिखोगे, रिमाइंडर यहाँ लिखोगे। फिर जो नया क्वोशेंट आया उसको फाइव से डिवाइड करोगे, अगेन जो क्वोशेंट आया उसे यहाँ लिखोगे और रिमाइंडर को यहाँ लिखोगे। ये प्रोसीजर आप तब तक करोगे जब तक जो नया, जो यहाँ पर क्वोशेंट आ रहा है वो लेस देन फाइव ना हो जाए, ठीक है। अब जब यहाँ पर जो क्वोशेंट आया वो अगर लेस देन फाइव है तो आप स्टॉप कर दोगे प्रोसीजर को और इस डायरेक्शन में नंबर को कॉपी कर लोगे, ठीक है। तो देखते हैं कैसे करना है। अब ये जो सिक्स है इसको आपको convert करना है बेस फाइव में, तो आप इसे फाइव से डिवाइड करते चलोगे, क्वोशेंट यहाँ लिखोगे तो सिक्स को डिवाइड कर लो फाइव से, फाइव वन ज़ा फाइव बचा वन, ये रिमाइंडर आ गया, ये क्वोशेंट आ गया। तो क्वोशेंट लिखोगे यहाँ पर, रिमाइंडर लिखोगे यहाँ पर, तो क्वोशेंट आ गया हमारे पास वन और रिमाइंडर भी आ गया वन, ठीक है। अब फिर से जो नया क्वोशेंट आया इसको डिवाइड करोगे फाइव से, अब ये स्मॉल है फाइव से, one is less than five, तो आप प्रोसीजर को स्टॉप कर दोगे और इस डायरेक्शन में नंबर को कॉपी कर लोगे। तो पहला नंबर हमें मिल गया ये, दूसरा मिल गया ये, तो सिक्स का क्या conversion आ जाएगा, one one in base five number system, ठीक है।
हमें यहाँ पर सिक्स का क्या conversion मिल गया? One one in base five number system. अब इस सिक्स की जगह आप ये वाली वैल्यू लिखोगे जो बेस फाइव में है। अब तो वन ये ये वाला वन यहाँ आ जाएगा और दूसरा जो इसका ये वन है ये चला जाएगा carry to the next digit. अभी चला गया, ठीक है। अब इसे आप मल्टीप्लाई करो, टू वन ज़ा टू प्लस वन थ्री, तो ये क्या आ गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके थ्री वन। ऐसे ही आप सारे सबको मल्टीप्लाई कर लोगे और एक टेबल बना लोगे। तो इस तरीके से आप टेबल लिख लोगे, इनके मल्टीपल लिख लोगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या नंबर था, टू फोर, इसको हमें डिवाइड करना था वन थ्री से, ठीक है। तो अब डिवाइड करते हैं, अब division करते हैं। जैसे अब हमें वन थ्री का टेबल देखना पड़ेगा कि हमें टू फोर की नियरेस्ट वैल्यू हमें मिल जाए, नियरेस्ट हो और स्मॉल हो। तो वन थ्री के टेबल में देखो, अब हमारे पास ये नंबर मिला हमें, क्योंकि थ्री वन यूज करोगे तो इससे बड़ा होगा, तो हमें छोटा नंबर भी चाहिए। तो वन थ्री को आप जब वन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा वन थ्री। जैसे नॉर्मल हम division करते हैं वैसे ही करना है सब। अब करना है हमें subtraction, तो फोर में से थ्री गया वन और टू में से वन गया वन, ठीक है। अब हमारे पास आगे कोई नंबर नहीं है तो यहाँ लग जाएगा पॉइंट और यहाँ आ जाएगा जीरो। और फिर वन थ्री का टेबल देखेंगे हम, इसकी नियरेस्ट वैल्यू देखेंगे। तो देखो अगर हम ये यूज करते हैं तो इससे बड़ी हो जाएगी वैल्यू, तो हमें क्या यूज करना है, फोर फोर यूज करेंगे हम। तो ये किसका मल्टीपल है, थ्री का। तो वन थ्री को जब हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास फोर फोर, ठीक है। फिर से हमें subtraction करना है, तो अब सब्ट्रैक्ट कर लो। अब बेस फाइव में कैसे subtraction करना है इसके लिए आपको ये आना चाहिए, ठीक है। मतलब बेस फाइव में subtraction आना चाहिए आपको। तो यहाँ देखो अब ये जीरो में से फोर माइनस करना है तो इसको बोरो लेना पड़ेगा इस नंबर से। तो बोरो जब ये लेगा तो इसके पास रह जाएगा जीरो और इसको बोरो में मिल जाएगा फाइव, क्योंकि बेस फाइव में बोरो कितना मिलता है, फाइव। अब फाइव में से फोर माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा, वन। अब फिर यहाँ जीरो आ गया, अब जीरो में से फोर माइनस करना है तो इसे बोरो लेना पड़ेगा। तो ये जब इससे बोरो लेगा तो इसके पास रह जाएगा जीरो और इसके पास आ जाएगा फाइव, ठीक है। अब फिर फाइव में से फोर माइनस करोगे तो क्या आएगा, वन, और यहाँ जीरो रह गया तो जीरो का जीरो। फिर नेक्स्ट फिर से यहाँ पर जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब फिर से देखो हमारे पास वही कंडीशन आ गई, वो वही वाला नंबर आ गया, तो फिर हमें यहाँ पर हम फोर फोर यूज कर सकते हैं इसका थ्री का मल्टीपल, ठीक है। तो इस तरीके से तो इस तरीके से आप सॉल्व करोगे तो फिर से आप सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट करोगे, इससे आगे ऐसी कंटिन्यूस चलता रहेगा, ठीक है। तो हमारे पास जो क्वेश्चन आया वो क्या आ गया, वन पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सॉल्यूशन। तो इस तरीके से आप division करोगे in base five number system. Thanks for watching.